दोस्तों, क्या आप एक सस्ते बजट रेंज में एक ऐसा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो जिसमें आपको मिले पंच होल डिस्प्ले, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, 4 जीबी रैम, 64 जीबी का इंटरनल स्टोरेज और साथ में आपको मिले 5000 एमएच की बैटरी, 48 मेगापिक्सल का कैमरा। तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं इन सभी खूबियों के साथ आने वाला मोटोरोला का moto E40, जिसकी करेंगे Unboxing, नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर, देखेंगे कैसा रहता है ये स्मार्टफोन आपके लिए। तो सबसे पहले तो आप इसका प्राइस जानना चाह रहे होंगे। दोस्तों, अभी फ्लिपकार्ट पर बिग बिलियन डेज सेल चल रही है और आपको ये स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट पर मिलेगा मात्र सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का। इसमें आपको फोर जीबी रैम, सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज, रियर में ट्रिपल कैमरा आपको मिलते हैं। बाकी इसमें क्या क्या दिया गया है खास आगे हम वीडियो में देखने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए रेगुलर यहाँ पर लाता रहता हूँ। तो ये है moto E40, ब्लैक कलर का ये बॉक्स है। यहाँ पर आपको मोटो का लोगो देखने को मिलता है। इस साइड यहाँ पर मोटोरोला लिखा हुआ है और बैक साइड में आपको मोबाइल का फ्रंट लुक और बैक लुक देखने को मिल जाता है। Punch hole डिस्प्ले मिलती है आपको इसमें और 48 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे फटाफट से ओपन कर लेते हैं, देखते हैं हमें स्मार्टफोन कैसा देखने को मिलता है। तो बॉक्स काफी अच्छे से यहाँ पर सील पैक किया गया है, हर जगह से सील को लगाया गया है। सबसे ऊपर हमें स्मार्टफोन रखा हुआ मिल जाता है, इसे फिलहाल साइड रख लेते हैं और बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन होता है। इस ट्रे को यहाँ से निकाल के हम अंदर देखें तो यहाँ पर आपको quick start guide, user manual, SIM ejector pin मिल जाती है। एक छोटा सा चार्जर अडेप्टर दिया गया है मोटोरोला का और ये चार्जर है 10 वॉट का, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से आपको मिलती है। इसके बाद हम यूएसबी केबल देखें तो ब्लैक कलर की आपको इसमें, अरे वाह, टाइप सी यूएसबी केबल मिल जाती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी भी काफी बढ़िया मिल जाती है। आठ हजार रुपए के अंदर आपको टाइप सी का सपोर्ट मिल रहा है, ये मुझे यहाँ पर बढ़िया लगा। आ जाते हैं हम सीधे स्मार्टफोन पर। तो ये रहा हमारा moto E40। इस पर आपको एक टेम्परेरी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ मिलता है, जिसे तो रिमूव करना ही पड़ता है। अंदर कोई भी आपको स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलेगा। दोस्तों, जब भी नया स्मार्टफोन परचेज करो, टेम्पर्ड ग्लास उसी टाइम लगा लीजिए। कवर इस पर पहले से लगा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पर। मैं सोच रहा इतना मोटा क्यों लग रहा है दोस्तों, तो यहाँ पर इन्होंने कवर पहले से चढ़ा करके दे रखा है। नॉर्मली आपको सभी कंपनियां ऐसा करके नहीं देती है। टीपीयू केस मिल जाता है अच्छी क्वालिटी का। तो ये है इसका बैक पैनल, प्लास्टिक बॉडी है और काफी अच्छी फिनिशिंग आपको बैक पैनल में देखने को मिल जाती है। ये यहाँ पर आपको महसूस भी होंगे, ये जो डिजाइन बनाया गया है ये हाथ से महसूस भी होता है और इस पर रेजिस हैं, स्क्रैचेस नहीं आएंगे, ग्रिप अच्छी बनी रहेगी। यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है और यहाँ पर भी मोटो की ब्रांडिंग की गई है। तीन कैमरा मिलते हैं आपको यहाँ पर, बराबर साइज के लेंस हैं, 48 मेगापिक्सल का है main camera, 2 megapixel micro sensor और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. Front में मिलती है आपको पंच होल डिस्प्ले, सेंटर में दी गई है और यहाँ आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से बूट करेंगे। राउंडेड कॉर्नर आपको मिलते हैं दोस्तों यहाँ पर, जहाँ आपको तीन टाइप की की देखने को मिलती है। ये पावर ऑन की है, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स, और ऊपर आपको एक एक्स्ट्रा की दी गई है जो गूगल असिस्टेंट की है, लेकिन आजकल इसकी जरूरत नॉर्मली नहीं पड़ती है। सारा काम तो पावर ऑन की कर लेती है, चाहे वो फिंगरप्रिंट सेंसर हो चाहे गूगल असिस्टेंट की हो। इसके अलावा ऊपर की साइड आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, जिसे हम सिम इजेक्टर टूल की मदद से ओपन करके देख लेते हैं। स्प्लैश प्रूफ है मोबाइल, ये रबड़ लगी है यहाँ पर, इसी से समझ आ जाता है। तो ट्रिपल कार्ड स्लॉट, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों एक साथ इस पर आप यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल के बॉटम में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। इन हैंड फील ये स्मार्टफोन थोड़ा सा मोटा और भारी जरूर लग रहा है हाथ में। तो हमने यहाँ पर बूट कर लिया है मोबाइल को, तो इसकी ब्राइटनेस सबसे पहले चेक कर लेते हैं। ऑलरेडी वैसे तो फुल हो रखी है ब्राइटनेस, और यहाँ जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको करीब से इसकी डिस्प्ले दिखाएं तो डिस्प्ले में कलर्स आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं, ब्राइटनेस भी अच्छी है, आउटडोर भी आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हम स्क्रॉल अप करें तो वाव, कोई भी फालतू प्री इंस्टॉल ऐप नज़र नहीं आ रही है, सारी की सारी आपको यहाँ पर गूगल की ओर से यूजफुल ऐप ही देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये बढ़िया लगा मुझे, नहीं तो आज की डेट में सारे मोबाइल देखे होंगे आपने, उनमें कई सारे ब्लूटवेयर ऐप, प्री इंस्टॉल ऐप दी गई होती हैं जो कि काफ़ी परेशान करती है। मोबाइल के एज और बेजल्स को देखिए, कॉर्नर और ऊपर से थिक है, हल्की चिन्ह थोड़ी सी ज़्यादा आपको नजर आएगी नीचे से। 6.5 इंच की H D plus I P S L C D दी गई है, जिसका aspect ratio twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 PPI की आपको इसमें मिलती है। 400 निट्स की ब्राइटनेस दी गई है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, टच काफ़ी स्मूथ लग रहा है और 87.5% का आपको इसमें स्क्रीन टू बॉडी रेशो मिल जाता है। 165.1 मिलीमीटर इसकी हाइट है और 75.6 मिलीमीटर विड्थ और थिकनेस है 9.1 mm की, 198 ग्राम का है ये स्मार्टफोन और 5000 mAh की बैटरी इस पर लगी हुई आपको मिल जाती है। इसके बाद हम इसकी सेटिंग को ओपन करके देखते हैं तो सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपके सामने खुलता है, जहां आपको सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, network and internet, connected device, app and notification. Battery meter को ओपन करें तो यहाँ पर बैटरी से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। बैटरी का जो परसेंटेज है यहीं से आप इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। इसके अलावा स्टोरेज मीटर के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर जो चौंसठ जीबी का स्टोरेज आपको मिल रहा है उसमें से लगभग ज़्यादा स्टोरेज यूज़ नहीं हो रखा है। मैंने और स्मार्टफोनों में देखा है तो लगभग अठारह जीबी तक पहले से यूज़ हुआ रहता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग दस जीबी ही यूज़ हो रखा है, जो कि सिस्टम द्वारा लिया गया होगा। पंद्रह परसेंट यूज़ बाकी आपको फ्री यूज़ के लिए मिल जाता है। और एक्सपेंडेबल मेमोरी तो आप इसमें वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। Storage type E M M C five point one का आपको मिलता है और यहाँ पर आपको सारे मीटर्स दिए गए हैं।
आपका स्टोरेज जहां भी यूज़ हुआ होगा उसकी डिटेल्स आपको यहीं पर से मिल जाएंगी। चलिए अब बैक आते हैं और यहाँ पर आपको साउंड डिस्प्ले सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं, चाहे आप वॉलपेपर डार्क थीम का ऑप्शन भी दिया गया है। अगर इसे हम ऑन कर लेते हैं हमारी जो डिस्प्ले है वो पूरी ब्लैक हो जाएगी, इसमें थोड़ा बैटरी लंबा चल जाती है। हम आते हैं यहाँ पर बैक और इसका जो अबाउट फ़ोन सेक्शन है उसे सर्च करते हैं तो सबसे नीचे है अबाउट फ़ोन सेक्शन, सबसे नीचे दिया गया है। लेकिन अबाउट फ़ोन सेक्शन के अंदर आपको ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। सिम कार्ड अभी हमने डाले नहीं है तो नंबर शो नहीं होंगे। I M E I number दिए गए हैं। रैम यहाँ पर मेंशन की गई है, फोर जी बी रैम मिलती है L P D D R four X की। वर्चुअल रैम सपोर्ट आपको इसमें नहीं मिलेगा। एंड्रॉयड वर्जन आपको इसमें इलेवन आपको इसमें मिल जाता है। इसके अलावा बात करें इसके प्रोसेसर की तो आपको ना ही इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर, ना ही आपको इसमें क्वालकम का, इसमें आपको मिलता है यूनिसोक का chipset T seven zero zero, one point eight gigahertz का ऑक्टा कोर और माली जी फिफ्टी टू के ग्राफिक आपको दिए गए हैं। RAM type L P D D R four X. दोस्तों आपको इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक का सपोर्ट दिया गया है, तो यहाँ पर हमने सेट कर लिया है। अभी जो हमारा मोबाइल है ये लॉक है और यहाँ पर मैं फिंगर को टच करूंगा, देखते हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा टाइम लिया, अगेन ट्राई करते हैं। उतना फास्ट तो नहीं लगा मुझे, हल्का सा टाइम ले रहा है दोस्तों। यहाँ पर जैसे मैं फिंगर को टच कर रहा हूँ, ये मैंने टच किया और उसने सोचा और फिर अनलॉक किया और अब मैंने सारे फिंगर्स को आगे कर लिया है। मोबाइल लॉक है, फेस के सामने किया और ये देखिए यहाँ पर अनलॉक नहीं हुआ। अगेन ट्राई करते हैं, डायरेक्ट ओ हो गया। अगेन यहाँ पर देखते हैं ये लॉक है और फेस के सामने किया। उतना फास्ट आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक नहीं मिलता है इसका, लेकिन काम अच्छा कर रहा है। चलिए दोस्तों इसका Camera ओपन कर लेते हैं। तो Camera को हमने नॉर्मल मोड में ओपन कर दिया है। Camera कलर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। जूमिंग पावर आपको ओनली फोर एक्स मिलती है और फुल जूम क्लैरिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं। इमेज यहाँ पर फट नहीं रही है फुल जूम होने के बाद भी और कलर फेड नहीं हो रहे। काफ़ी अच्छा जूम आपको इसका मिल जाता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर वीडियो मोड मिल जाता है। वीडियो मोड में आप इसमें शूट कर सकते हो टेन एटी पी में और सेवन ट्वेंटी पी में, यानी कि एच डी और फुल एच डी में आप इससे वीडियो शूट कर सकते हो। बाकी आपको इसमें पोर्ट्रेट का option, night vision, pro mode, panorama और माइक्रो मोड दिया गया है। फ्रंट सेल्फी Camera 8 मेगापिक्सल का है और ये हमने यहाँ पर ऑन कर लिया है। सेल्फी Camera में भी कलर ठीक ठाक मिल जाते हैं और फोर एक्स जूम सपोर्ट मिल जाता है फ्रंट सेल्फी Camera में। ये देखिए यहाँ पर हमने फुल फोर एक्स जूम कर दिया है, तो जूम क्लैरिटी भी आपको काफी अच्छी मिलती है। तो यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर Camera से फोर एक्स जूम सपोर्ट मिल जाता है। तो Camera प्राइस के हिसाब से बहुत बढ़िया आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप क्लैरिटी साफ साफ देख सकते हैं। दोस्तों प्राइस के हिसाब से ये स्मार्टफोन मुझे काफी बढ़िया लगा। जी हाँ, आठ हजार रुपए की कीमत में आपको इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं। एक बड़ा ब्रांड है मोटोरोला, डिस्प्ले क्लैरिटी भी आपको काफी बढ़िया दी गई है। 90 हर्ट्ज का refresh rate, pre install app, bloatware app का कोई झंझट आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। सारे यूजफुल ऐप यहाँ पर दिए गए हैं। तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताइए आठ हजार रुपए के अंदर ये स्मार्टफोन आपको कैसा लगा, क्या आप इस सेल में इसे परचेज करना चाहोगे?
आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली Unboxing के साथ। तब तक के लिए दोस्तों देखते रहिए Technical masti।